आउज़ बिल्लाहिमिन श्यतान रोजीम बिस्मिल्लाहित रोख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मुसिन रवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसिज यूट्यूब चैनल दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी अभी मेरा चै चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उन सब दोस्तों से यही गुसारिश है कि वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही पैल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताक्के मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोग उन तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें दोस फ् unintended पर जाएं और वहां पर जो लेक्चर अवेलिबल हैं आप उनसे भी फायिदा उठाए उसमें से आपके likewise लेक्चर हैं उसमें आपके इंट्रड्ट्चन टो प्रोग्रेंग q2 पलफ के लक्चर हैं उसमें आपके इंट्रड़क्शन टो कॉंप्यूटिंग डी अश् तो चलिए हम बात कर लेते हैं अपनी आज की इस वीडियो की दोस्तों आज की ये जो मेरी वीडियो है वो ECO 402 Micro Economics की जो हमारी अफाइनमेंट नंबर 1 आई हुई है उस हवाले से है तो दोस्तों अफाइनमेंट शुरू करने से पहले ये बात भी मैं आप लोगों से शेयर कर लूँ कि मेरी जितनी भी वीडियो होती हैं वो फिरफ और फिरफ आपको आइडिया देने के लिए होती हैं कि आपने अफाइनमेंट कैसे बनानी हैं तो आप उसे as an idea ही consider किया करें और अगर उसमें कहीं कोई plus minus की गलती हो जाती है तो आप लोग उसे अपने end पे ठीक भी कर लिया करें तो चलिए हम अपनी इस अफाइनमेंट नंबर 1 Micro Economics की जो हमारी आई हुई है उसकी requirements को देखते हैं इसमें में केस दिया हुआ है केस किया है जी the high cost of nutrition diet can horizon nutrition outcomes especially in low income household vegetables are important part of human diet due to the provision of vitamins, minerals, proteins and carbohydrates in Pakistan consumer price index is used to reveal the level of inflation the monthly price review shows the prices of 53 items in 18 major cities of Pakistan at the present the increase in the price of vegetables have affected the domestic budget tomatoes, onions and vegetables, ghee are invitable food ingredients in cooking the information about their nominal prices in सेफलाबाद NCPI from the year 2017 to 2019 is given below हमें बताया कि खुराक हमारी जरूरत है और उसमें हमें जो है बेसिक जो चीज़ें चाहिए वो खुराक में हमें जो है घी चाहिए प्यास चाहिए और टमाटर चाहिए उसमें हमें 2017-2019 तक की कीमतें भी दी गई हैं इसमें जो nominal prices हैं दोवार फत्रह 18-19 की टमाटो की वो 113.75, 73.16, 92 और इस इतरह अगर हम ऑनियन की बात करें तो वो 81.88, 86.88 है और वेजिटेबल घी जो है वो फत्रह के अंदर 135, अक्तूबर 18-144.63, अक्तूबर 19 के अंदर 78.85 का है इस इतरह अगर हम consumer price index की बात करें तो दोवार फत्रह 18-19 है और इसमें हमें जो requirement है वो कुछ इस तरीके से हैं by assuming अक्तूबर 2017 as base year find the real price of the tomato, onion and vegetable ghee in each year. If base year bundles have 5 kg tomato, 5 kg onion and 3 kg vegetable ghee then find less pairs index by assuming अक्तूबर 2017 as base year and October 2019 as current year. तो दोफ्तों ये है हमारी assignment और अब हमने देखना है इसका solution क्या है? दोस्तों मुझे अमीद है आप लोगों की जो है assignment की requirement की समझ आ गई होगी तो हम इसके solution की तरफ चलते हैं और हम जो हमारा फस्ट पॉइंट है जिसमें हमने real price कैलकूलेट करनी हैं. आप अब हम आप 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 हैं वो देखते हैं तो real price कैलकूलेट करने के लिए जो हम formula यूज करते हैं वो है CPI base year जो हमें बताया गया है CPI current year और multiply by nominal price current year तो उसके लिए मैंने ये table draw किया है इसमें first में item फिर unit फिर year फिर nominal price और फिर CPI और फिर हमें real price दिखाएगी अब हमारा सबसे पहला item जो है वो tomato ह है अब इसका 2017 के अंदर देखा जाए तो इसकी nominal price 113.75 है जबके इसका जो CPI हमें दिया गया था वो 357.71 है तो अब हमें question ही में ये भी बताया गया था कि हमारा जो base year है वो 2017 का है तो अब जो formula है उसमें CPI base year base year की CPI जो है आब वो देखें यहां पे हमें 337.71 दी गई है डिवाइड करेंगे CPI current year current year current year भी 2017 तो यही आ जाएगी और multiply by 113.75 यह हमारी जो है nominal price आ जाएगी current year की तो यहां पे इसका जवाब है वो 113.75 जो है वो हमारी real price आगे इसी तरह हम 2018 को देखते हैं तो इसमें देखें बेस year हमारा वो ही 2017 वाला रहेगा और उसका CPI 337 ही रहेगा आप देखें 337 इशारिया 51 डिवाइड बाइ 242 और वरब इसकी जो आपकी nominal price है वो है 73 इशारिया 16 तो यह आपकी real price जो है वो 102 इशारिया अठाफट आ गई इसी तरह अगर हम 2019 की बात करते हैं तो इसमें देखें हमारा 375 इशारिया 71 वो बेस year का आ गया 210 इशारिया 34 जो है वो हमारा current year का CPI आ गया और multiply by 92 यह जो है हमारी nominal price आ गई तो इससे जो हमारी real price है वो 147 इशारिया 71 हो गई अब हम बात करते हैं अपनी दूसरे आइटम की जो के है onion अब onion के अंदर देखें हमें unit kg के अंदर है दोज़ार अगर हम 17 की बात करते हैं यही हमारा base year है दोज़ार फत्रह वाला यह हमें question में बताया गया तो 491 इसका CPI है और current year का CPI भी 491 शरिया 92 है और multiply by आपकी nominal price वही 80 शरिया 88 है तो आपके जो real price है वही 81 शरिया 88 आ गई इसी तरह अगर हम 2018 की बात करते हैं तो इसमें देखें base year हमारा वही रहेगा दोज़ार फत्रह वाल जो है वह हमारे base year की CPI है अगर हम current year की CPI देखें तो वह हमारी 21.58 है वह 21.58 और multiply by 36.88 शरिया 88 जो है वह nominal price है तो हमारी जो real price है वह बन गई 83.77 इसी तरह अगर हम 2019 की बात करते हैं तो इसमें देखें 491.92 यह हमारी base year की CPI हो गई divided by 44.37 यह हमारी current year की CPI है मतलब 2019 की इसी तरह multiply by 78 78 जो है वह हमारी nominal price है current year की 2019 की तो इससे हमारी जो real price है वह 82.83 हो गई और इस तरीके से हमारी जो product B है मतलब onion है वो भी clear हो जाती है तो देखें हमने tomato किया उसके पाद onion और अब हमारा third जो है वो vegetable घी है और उसके जो unit है वो भी kg की अंदर है अगर हम देखते हैं 2017 को तो इसकी nominal price जो है वो 135 है इशारी 88 है इसकी CPI जो है वो 143.26 है अब हमारे पाफ जो formula है वो है CPI base year हमारा यही 2017 बनेगा तो इसलिए 143.26 आ गया divided by 143.26 यह हमारी current year की मतलब 2017 की CPI आ गई और इसी तरह multiply किया हमने 135.88 और 135.88 जो है यह हमारा nominal price है तो दोस्तों इससे हमारी 135.88 जो है वो हमारी real price आ जाती है 2017 के घी की अब हम बात करते हैं अपनी 2018 की real price की तो 2018 में देखें 144.88 हमारी nominal price है 158.88 जो है वो हमारा CPI है consumer price index है अगर हम real price निकालना चाते हैं तो उसके लिए हम formula यह करते हैं CPI base year divided by CPI current year और multiply by nominal prices तो इसमें देखें base year 143.26 आ गया और divide किया हमने 148.48 के साथ multiply किया हमने 144.63 मतलब nominal price के साथ तो हमारे पास जो real price है वो 149.55 इसी तरह अगर हम 2019 की बात करते हैं तो इसमें 143.26 हमारी base year की price हो गई offeri CPI हो गई और divide किया हमने 173.41 के साथ ये हमारी current year की CPI हो गई और multiply किया हमने 178.85 के साथ ये हमारी nominal current year की price हो गई तो जवाब है वो हमारे पास 147.75 आ गया तो इस तरीके से हमारी जो requirement number 1 है वो complete हो जाती है और उसके लिए जो हमने formula यूज किया है वो है CPI base year और divided by CPI current year औ multiply by nominal year अब गलती क्या करते हैं लोग वो ये करते हैं कि आप देखें हमारी जो first product है वो है tomato अब tomato के साथ हमारी जो base जो है वो 2017 में 370 फिशरिया 71 है CPI और इसको हमने base year बनाना है और इसको हमने base year जो है वो फिरस टोमेटो के लिए बनाना है इस तरह जब हम onion पे आएंगे तो onion की जो 2000 फिशरिया की CPI होगी उसको हमने base year बनाना है और वो फिरस और फिरस onion के लिए बनाना है यहां पे देखें 337 फिरस टोमेटो के साथ लिखा हुआ है और 491 फिरस ब्यानवे यह हमने onion के साथ लिखा हुआ इसी तरह अगर मैं बात करता हूँ अपनी तीसरी product यह जो क 43.26 लिखा है जो vegetable घी की category है बाफ और बाकी जो onion है उसके लिए 491 और जो टोमेटो है उसके लिए 337 हमने CPI ली है उसके बाद बात आ जाती है current year की CPI अब current year की CPI वो हमें यहां पे हर year की अलग-अलग दी हुई है 17-18-19 की tomato की 17-18-19 की onion की और 17-18-19 की vegetable की उसके बाद nominal prices हैं nominal prices भी हमें अलग-अलग दी हुई है 17-18-19 की tomato की और 17-8-19 की हमारी onion की और 17-18-19 की हमारी vegetable घी की तो उन सब को जब हमने divide किया और multiply किया तो हमारे पास यह वाली जो values है 17-18-19 का tomato का real price आ गए 17-18-19 की हमारे पास onion की real price आ गए और 17-18-19 की हमारे पास vegetable घी की हमारे पास real price आ गई तो इस तरीके से हमारा जो question number one है वो complete हो जाता है अब बात आ जाती है जी हमारा जो question number two है उसकी वो हम कैसे calculate करेंगे उसमें हमने lap race calculate करना है उसका जो formula है current year price multiply by quantity divided by base year price और multiply by quantity और multiply by hundred अब देखें यहां पर वैसे ही मैंने एक table बनाया है जैसे मैंने पिछली question को solve करने के लिए बनाया था उसमें item है unit है years है nominal price है और left pairs है अब यहां पर देखें टोमेटो आ गया हमने उसका जो bundle बनाया था वो 5 kg था और इसी तरह हमने जो टोमेटो का base year रखना है वो दो वार फत्रा रखना है और इसी तरह जो है दो वार फत्रा में इसकी nominal price 1375 है मैंने यहां पर जो price ली है वो nominal ली है तो आप real price से यहां पर calculate किया हुआ है लेकिन यहां पर दिखाई आपको nominal price गई है तो यहां पर देखें दो वार 18 के अंदर 102.68 है और इसी तरह आपको 2019 का जो है वो 147.71 है अब यहां पर हमें current year price current year हमने देखें हम जो last price calculate कर रहे हैं वो हम calculate कर रहे हैं 2019 का तो हमने base year बनाना है दो बार 17 को तो current year price जो है वो हमारे पास है 147.71 वो यहां पर लिखें multiply by quantity इसका बंडल बना है वो 5 के जी का है तो multiply by 5 divided by हमारी base year की जो है वो price आनी है वो 113.71 है वो आ गई और multiply by इसकी जो quantity है 5 वो आ जाएगी और multiply by 100 आ जाएगा तो जब हमने इसको multiply किया तो 1.2985 और multiply by 100 आ गया तो 1.2985 हमारी इसकी जो है वो left pair आ गया इसके बाद हम onion की बात करते हैं तो onion में देखें यह भी हमारा bundle जो है वो 5 kg का है इसमें भी हमने अक्तूबर 2017 को 20 यर लेना है फिर 2018 का और 2019 का है तो यहां पर देखें अक्तूबर 2018 में जो price है nominal 81 शरी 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 और 19 के अंदर 82 शरी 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 होधड है तो हम 2019 का पेर कलकुलेट कर रहे हैं तो 82 शरी शरी शरीशा फट मल्टिप्लाइ बाए 5 और फिर 81 शरी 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 गी के अंदर भी ऐसे ही है दो वर फत्रा का हमें बताया गया है और फिर दो वर अठारा का और फिर दो वर उनिस का लेकिन इसका जो बंडला है वो 3 kg का है दो वर फत्रा में 135 इचारी एठारा अठाफी जो है इसकी नोमिनल प्राइस है अक्तूबर दो वर अठारा की 149 इचारी पचपन है और इसी तरह हमारा अक्तूबर दो वर उनिस का 147 इचारी पिछतर है तो 147 इचारी पिछतर करंट इयर की प्राइस प्राइस multiply by quantity 53 आ गई और फिर divided by 135 हमारी बेस इयर की प्राइस और फिर multiply by quantity 5 आ जाएगी और फिर whole multiply by 100 तो इस से जो है हमारा जवाब 108.73 जो है ये निकल आता है तो दोस्तो इस तरीके से हमारा जो पॉइंट नमबर 2 है वो भी solve हो जाता है दोस्तो मुझे उमीद है आप ल होगा कि आपने कैसे solve करनी है तो आपको मैं फिर यही गुजारिश करूंगा कि आप www.youtube.com slash teachers online पे for you पे जाईए और वहाँ पे CS101, MGT101, CS201, MGT201, HTML, Java और web development और office related और बहुत सारे lectures वहाँ पे available है तो आप उस चैनल को ना फिरह subscribe करें बलके bell के icon पर भी click करें और वहाँ पर जो videos हैं अगर आप वो को beneficial लग रही हैं तो वो अपने दोस्तों से share कीजिए comment की favorit में अपना feedback दीजिए अब दोस्तों मुझे उमीद है आप लोगों को यह assignment समझ आ गई होगी और muffin भाई को इजावत दीजिए मिलते हैं हम अगली किसी assignment या GDP के solution के साथ तक उस वकत तक के लिए muffin भाई को इजावत दीजिए Allah हाफिव